Hello friends, welcome back. पिछले लेक्चर में हमने डेसिमल का टॉपिक कंप्लीट किया था और फ्रैक्शन भी हमने कंप्लीट की थी और इस लेक्चर में हम फ्रैक्शन और डेसिमल का एक कंबाइंड लेक्चर लेंगे और ये कोशिश करेंगे इसमें सब कुछ कवर करें। लास्ट लेक्चर होगा ये। इसमें फ्रैक्शन और डेसिमल की जो इंटर रिलेटेड चीज़ें हैं वो हम पढ़ेंगे और ये दो टॉपिक अच्छे से फिर कम्प्लीटली कवर हो जाएंगे। और जिस जिन्होंने अभी वो पिछले लेक्चर नहीं देखे होंगे, fractions के पाँच छः लेक्चर्स हैं, डेसिमल के भी दो लेक्चर हैं, तो वो पहले वो लेक्चर देख लें तो फिर ये यहाँ फिर ये लेक्चर देखें, क्योंकि वहाँ पे बेसिक चीज़ें हैं, बेसिक से पढ़ाया है, तो ये अब लास्ट लेक्चर है। वहाँ पे ये चीज़ें मैंने नहीं बोली थी, लाइक इसमें हम पढ़ेंगे फ्रैक्शन को कैसे मल्टीप्लाई करते हैं, डेसिमल को कैसे मल्टीप्लाई करते हैं, डिवाइड कैसे करते हैं इनको, और क्योंकि ये चीज़ें हमने पीछे नहीं की थी और ये इसलिए नहीं की थी कि क्योंकि ये इंटर रिलेटेड चीज़ें हैं, तो अभी लास्ट लेक्चर में हम करेंगे। और ये इम्पोर्टेंट भी है क्योंकि एग्ज़ाम में भी आपको प्रॉब्लम आ जाती है डेसिमल को मल्टीप्लाई करने में, डिवाइड करने में, और फ्रैक्शन को भी, और मोस्टली मेनली प्रॉब्लम आती है Decimals में, क्योंकि एग्ज़ाम में आपको कैलकुलेटर या कोई डिजिटल डिवाइस नहीं दे, देंगे अंदर एग्ज़ाम हॉल में लेने, क्योंकि जिससे आप कैलकुलेशन करो तो आपको वो आनी चाहिए। तो पहले हम इस लेक्चर में हम पहले सीखेंगे मल्टी मल्टीप्लिकेशन कैसे करते हैं फ्रैक्शन की। पहले हम सीखेंगे होल नंबर से कैसे करते हैं मल्टीप्लाई फ्रैक्शन को, फिर फ्रैक्शन को फ्रैक्शन के साथ, तो फिर फिर हम उसका सीखेंगे, फिर डिवीजन सीखेंगे फ्रैक्शन की, और बाद में फिर हम मल्टीप्लिकेशन एंड डिवीजन सीखेंगे Decimals की। तो लेक्चर को स्टार्ट करते हैं हम। पहले है multiplication of a fraction by a whole number. और लेक्चर को पूरा देखा करो क्योंकि इसमें मैं क्वेश्चन भी कराता हूँ, जैसे ऊपर आपको दिख भी रहा होगा, तो मैं एग्जांपल और डेफिनेशन, एग्जांपल एक्स्ट्रा के साथ साथ क्वेश्चन भी करा लेता हूँ जो एग्जाम स्पेसिफिक है, मतलब एग्जाम में जिस तरह से आ सकते हैं आपको। तो मल्टीप्लाई हमने अब इसमें फ्रैक्शन को मल्टीप्लाई करना है होल नंबर के साथ, तो वो कैसे करते हैं वो मैं बताऊंगा, एग्जांपल के थ्रू इसको समझेंगे। एग्जांपल ये है हमारे पास होल नंबर, इसको मल्टीप्लाई करना है हमने फ्रैक्शन में, तो फ्रैक्शन हम लेंगे वन बाई फोर तो इसको हम सीधा डायरेक्टली मल्टीप्लाई करते हैं न्यूमरेटर में, डिनोमिनेटर में कुछ भी नहीं करते हैं। तो ये आएगा two into one upon four, आएगा two into one two upon four. तो ये आएगा टू वन ज़ार टू, टू टू ज़ार फोर, मतलब टू से डिवाइड करेंगे क्योंकि ये दोनों नंबर डिवाइड होते हैं। हमने जब ये पढ़ी थी इक्विवेलेंस ऑफ फ्रैक्शन, वहाँ पे हम फ्रैक्शन को इक्विवेलेंट जब देखते थे एक केस था कि मल्टीप्लिकेशन से हम न्यूमरेटर को भी सेम नंबर से मल्टीप्लाई करते थे, डिनोमिनेटर को भी, और डिवीजन से भी हम करते थे सेम नंबर से डिवाइड करते थे न्यूमरेटर को भी, सेम नंबर से डिनोमिनेटर को भी। और उसी को हम यूजुअली यूज करते हैं, हम बोलते हैं कि टू वन ज़ार टू, टू टू ज़ार फोर। एक्चुअली में ये इसको भी टू से डिवाइड करते हैं और इसको भी टू से करते हैं डिवाइड, मतलब सेम नंबर से डिवाइड करते हैं अगर हों दोनों डिवाइड तो। तो ये होते हैं तो टू वन ज़ार टू, टू टू ज़ार फोर, हम यूजुअली ऐसे बोलते हैं, लेकिन एक्चुअल में ये डिवाइड दोनों को करना होता है सेम नंबर के साथ। और अगर ऐसे होता one by four into two, ये सेम ही है, ये नहीं समझना कि यहाँ पे होल नंबर पहले है फिर फ्रैक्शन है, यहाँ पे फ्रैक्शन पहले फिर ये है फिर नहीं, ये ये भी आएगा one into two upon four. हमने होल नंबर को सीधा मल्टीप्लाई करना है न्यूमरेटर के साथ, डिनोमिनेटर सेम रहेगा, ये भी बनेगा टू बाई फोर, आएगा वन बाई टू के इक्वल। इसी तरह अगर टू बाई थ्री को फाइव से करेंगे मल्टीप्लाई, फाइव मल्टीप्लाई होगा न्यूमरेटर के साथ, ये आएगा two into five upon three, तो ये बनेगा टू फाइव टेन अपान थ्री। तो ये इनको ये डिवाइड नहीं होता, थ्री से डिवाइड नहीं होता है, और ना ही कोई ऐसा नंबर है सेम नंबर जो दोनों को डिवाइड करे, तो ये ऐसे ही रहेगा। या इम्प्रॉपर फ्रैक्शन की फॉर्म में इसको हम मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर सकते हैं, वो भी मैंने बताया है। पहले इधर क्या है डिनोमिनेटर में थ्री, वो लिखा थ्री, हमने टेन बनाना है ऊपर, इधर थ्री लिखेंगे, थ्री थ्री नाइन और इधर वन। इसको सबसे पहले जो इधर होगा वही इधर भी होगा, ये ख्याल रखना जब भी आप इम्प्रॉपर फ्रैक्शन को मिक्स्ड में कन्वर्ट करोगे। ये बनेगा three three nine plus one ten, ten upon three. तो ये थे multiplication of a fraction by a whole number. आपको सिर्फ ख्याल रखना है जब ऐसे होगा होल नंबर और कोई फ्रैक्शन होगी तो आपने सिर्फ न्यूमरेटर के साथ मल्टीप्लाई करना है, होल नंबर को, डिनोमिनेटर को छेड़ना नहीं, डिनोमिनेटर सेम रहेगा। जैसे इधर इधर भी फोर है, इधर भी, इधर भी, तो फिर आपने उसको मल्टीप्लाई करने के बाद उसको सॉल्व करना है, जो आएगा तो वही होगा उसका रिजल्ट। नेक्स्ट है fraction as an operator of.
Fraction as an operator of, इसकी एग्जांपल लेंगे मैं, मतलब ये ऑफ से रिलेटेड है। One by two of two, इसका क्या मतलब है? ये इक्वल है one by two into two. जो ये ऑफ होता है इसका मतलब मतलब होता है मल्टीप्लाई, तो ये आएगा टू और टू कैंसिल हो गया तो हमारे पास वन आएगा। इसी तरह four by three of eight, ये आएगा four by three into eight, ये आएगा फोर एट फोर ज़ार, ये होल नंबर है, ये फ्रैक्शन है, तो ये न्यूमरेटर से मल्टी, ये होल नंबर है, ये फ्रैक्शन, ये न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई होगा होल नंबर, तो एट फोर ज़ार थर्टी टू अपान में आएगा थ्री। ये ऊपर हमने सीख लिया कि कैसे होल नंबर को मल्टीप्लाई करते हैं हम फ्रैक्शन के साथ, तो यह गया थर्टी थ्री बाई थ्री। इसको भी अगर आगे आगे करना हो मिक्स फ्रैक्शन में, तो जैसे हमने ऊपर किया थ्री से ही वन बाई थ्री वाला, तो इसको भी कर सकते हैं। अपान में सबसे पहले जो इधर है वही इधर लिखना है थ्री। अब हमने थर्टी टू लाना है, उस नंबर से मल्टीप्लाई करो जो थर्टी टू के क्लोज हो। ये मल्टीप्लाई थ्री के साथ मल्टीप्लाई करने के बाद थर्टी टू के क्लोज हो बने, तो वो है टेन, थ्री टेन ज़ार थर्टी, बचा कितना टू, क्योंकि थर्टी टू लाना था तो वो टू इधर लिखना। ये होता है three into ten plus two, three ten ज़ार thirty plus two thirty two upon three, यही होता है ये मिक्स फ्रैक्शन में। तो इस तरह से निकालते हैं हम। ये ऑफ का मतलब होता है मल्टीप्लाई, और नेक्स्ट क्वेश्चन इसी से रिलेटेड है, ऑफ का ही हमने यूज़ करना है। हमारा क्वेश्चन है, in a class of forty students one by one by five of the total number of students like to study English, two by five of the total number of total number like to study mathematics and the remaining student like to study science. One, इसको हम वन फिफ्थ और टू फिफ्थ भी पढ़ते हैं। One fifth of the total number of students like to study English, two fifth of the total number of student like to study mathematics and the remaining student like to study science. एक क्लास है स्टूडेंट्स की, चालीस स्टूडेंट हैं उसमें, जिसमें वन फिफ्थ बच्चे जो हैं वो इंग्लिश पसंद करते हैं पढ़ना और टू फिफ्थ पसंद करते हैं मैथमेटिक्स, और जो रिमेनिंग है वो पसंद करते हैं साइंस। और जो क्वेश्चन हमने निकालना है वो है how many students like to study English, कितने बच्चे इंग्लिश को पसंद करते हैं पढ़ना। How many student like to study mathematics, कितने मैथमेटिक्स को पसंद करते हैं। What fraction of the total number of student like to study science, और हमने फ्रैक्शन निकालनी है स्टूडेंट्स की जो साइंस पढ़ते हैं। उसके लिए पहले हमने निकालना है कितने बच्चे साइंस पढ़ते हैं, उसके बाद हम उसमें से निकालेंगे, फोर्टी में से फ्रैक्शन निकालेंगे। ठीक है, तो इसका सोल्यूशन करते हैं अब। अब टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने हैं हमारे पास, टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है जो पिछले पेज पे था, total number of students in the class कितने हैं, वो हैं फोर्टी। और ए पार्ट क्या बता रहा है, how many student like to study English, तो वो ही हम निकालेंगे number of student who like to study English कितने हैं, वो क्वेश्चन में गिवन है one by fifth, one fifth of the total, one by five of total, one fifth of total. तो टोटल कितना है हमारे पास, फोर्टी। इसी को हम ऑफ को, तभी मैंने वो ऑफ पीछे बताया कि इसका क्या मतलब है, क्योंकि ये यूज़ होगा इधर। इसको हम मल्टीप्लाई करते हैं। अब देखो ये फाइव के टेबल में आता है, फाइव वन ज़र फाइव, फाइव एट ज़र फोर्टी, ये आएगा फाइव वन ज़र फाइव, फाइव एट ज़र फोर्टी, एट इंटू वन एट। तो ये आ गए नंबर ऑफ स्टूडेंट जो इंग्लिश पसंद करते हैं पढ़ना, वो है एट। और बी पार्ट बताता है कितने स्टूडेंट मैथमेटिक्स को पसंद करते हैं, तो वो लिखेंगे हम number of students who like to study mathematics कितने बोला है, two fifth of the total, two by five into total कितना है हमारे पास फोर्टी, मतलब टू बाई फाइव ऑफ फोर्टी था, तो मैंने लिखा two by five into forty. तो ये भी उड़ता है, ये सेम फाइव एट ज़र फोर्टी आएगा, फाइव वन ज़र फाइव, फाइव एट ज़र फोर्टी, एट इंटू टू, टू इंटू एट आएगा, तो ये आएगा सिक्सटीन। सिक्सटीन बच्चे जो हैं वो पसंद करते हैं मैथमेटिक्स को पढ़ना और एट पसंद करते हैं इंग्लिश को। अब हम निकालेंगे नंबर ऑफ स्टूडेंट। अब सी पार्ट है, सी पार्ट में हमने फ्रैक्शन निकालनी है साइंस स्टूडेंट की। उसके लिए हमें पहले पता होना चाहिए कि साइंस में कितने पढ़ते हैं, फिर हम कितने लोग पसंद करते हैं, फिर हम फ्रैक्शन निकालेंगे। लेकिन साइंस हम तभी निकाल पाएंगे क्योंकि साइंस रिमेनिंग है। पहले हम मैथ और इंग्लिश को ऐड करेंगे, जो टोटल आएगा उसको जब हम सब्ट्रैक्ट करेंगे, करेंगे फोर्टी में से, तो वो आएगा साइंस के स्टूडेंट्स। मतलब पहले हमने मैथ और इंग्लिश को ऐड करना है, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, फिर ही हम साइंस तक पहुंचेंगे। Students who like to study, who like to study English and mathematics, इंग्लिश और मैथमेटिक्स। इंग्लिश के कितने हैं? एट। मैथमेटिक्स को कितने हैं? सिक्सटीन। एट और सिक्सटीन कितना हो? Eight plus sixteen twenty four होता है। तो ट्वेंटी फोर हैं ये जो मैथ और इंग्लिश को करते हैं लाइक। तो यहीं से हम निकाल सकते हैं साइंस को कितने, क्योंकि रिमेनिंग है इनको छोड़ के साइंस। तो फोर्टी में से ट्वेंटी फोर निकालेंगे तो वो साइंस के होंगे। Thus the number of students who like to study science कितने आएंगे टोटल में से, इन दो को सब्ट्रैक्ट करेंगे, टोटल कितना है फोर्टी, फोर्टी में से ट्वेंटी फोर तो ये आएगा सिक्सटीन। ये स्टेप भी लिखने की ज़रूरत नहीं है, अगर आपको अंडरस्टैंडिंग होगी तो आपको पता है कि साइंस वाले रिमेनिंग है, हमने सिक्सटीन भी माइनस करना है फोर्टी से और एट भी माइनस करना है। सिक्सटीन को जब करेंगे फोर्टी, फोर्टी से माइनस, तो मतलब मैथ वाले भी करने हैं माइनस और इंग्लिश वाले भी। सिक्सटीन जब करेंगे आया ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर में से फिर जब एट माइनस करेंगे आएगा सिक्सटीन। तो ये है सिक्सटीन। और अब हमने जो क्वेश्चन में पूछा गया है वो हमें पूछा गया है what fraction of the total number of students like to study science. हमें साइंस की फ्रैक्शन निकालनी थी, तो पहले उसके लिए हमने साइंस के स्टूडेंट निकाले और अब हम फ्रैक्शन इजीली बता पाएंगे। Thus the required fraction equal to कितनी है, इज इक्वल टू टोटल कितने हैं स्टूडेंट, वो अपान में आता है टोटल फोर्टी, और पढ़ते लाइक कितने करते हैं सिक्सटीन, वो ऊपर आएगा। इसको भी हम ये दोनों आते हैं एट के टेबल में, मतलब एट से ये भी डिवाइड होता है और ये भी, तो ऊपर जब एट से डिवाइड करेंगे आएगा टू, एट टू ज़र सिक्सटीन, नीचे भी जब एट से डिवाइड करेंगे आएगा फाइव। तो यही इसका थर्ड पार्ट का आंसर होगा टू बाई फाइव। तो ये था हमारा क्वेश्चन। और नेक्स्ट है हमारा multi multiplication of fraction by a fraction. पीछे हमने किया फ्रैक्शन को मल्टीप्लाई उसके साथ, होल नंबर के साथ, और अब हम सीखेंगे फ्रैक्शन को फ्रैक्शन के साथ कैसे मल्टीप्लाई करते हैं। Multiplication of fraction by a fraction, एक फ्रैक्शन को दूसरे फ्रैक्शन के साथ कैसे मल्टीप्लाई करते हैं। इसके लिए हम एग्जांपल लेंगे सीधा, ये ज़्यादा टफ नहीं है कुछ भी, डेसिमल में है, थोड़ा समझने वाली बात जब हम डेसिमल की करेंगे। One by two into one by three, ये भी फ्रैक्शन है, ये भी फ्रैक्शन है। कौन सी फ्रैक्शन है ये? ये प्रॉपर फ्रैक्शन है क्योंकि यहाँ पे न्यूमरेटर छोटा है, डिनोमिनेटर बड़ा है, यहाँ पे भी न्यूमरेटर छोटा है, डिनोमिनेटर बड़ा है, ये दोनों प्रॉपर फ्रैक्शन है, ये आपको पता होना चाहिए। तो हम करते हैं मल्टीप्लाई न्यूमरेटर को न्यूमरेटर के साथ, वन इंटू वन, डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर के साथ।
One into one one, two into three six, तो ये आएगा वन बाई सिक्स। इसी तरह से seven by three into six by five, ये कौन सी फ्रैक्शन है? ये इम्प्रॉपर है क्योंकि न्यूमरेटर दोनों इम्प्रॉपर है। यहाँ पे भी न्यूमरेटर बड़ा है डिनोमिनेटर छोटा है, यहाँ पे भी न्यूमरेटर बड़ा है डिनोमिनेटर छोटा है, तो ये इम्प्रॉपर fractions है। तो मेथड दोनों के लिए सेम ही है, न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई और डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई करना है। Seven four seven six are forty two, three five are fifteen. अब ये दोनों थ्री के टेबल में आते हैं, मतलब थ्री से ये भी डिवाइड होगा ये भी डिवाइड होगा। फोर्टीन थ्री ज़ार फोर्टी टू और फाइव थ्री ज़ार फिफ्टीन, ये आएगा फोर्टीन बाई फाइव। अगर इसको भी लिखना हो मिक्स्ड फ्रैक्शन की फॉर्म में तो इसको भी हम लिख सकते हैं। मिक्स्ड फ्रैक्शन किस में लिख सकते हैं हम? जहाँ पे फ्रैक्शन इम्प्रॉपर आए, जैसे इधर ऊपर वाली टर्म बड़ी है नीचे वाली टर्म छोटी है, तभी हम इसको मिक्स में हम कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे तो सबसे पहले आपने फाइव लिखना है इधर, उसके बाद चूंकि हम ऐड करते हैं फाइव थ्री ज़ार फिफ्टीन होगा, वो ज़्यादा होगा, इससे कम होना चाहिए और क्लोज होना चाहिए। फाइव टू ज़ार टेन, फाइव टू ज़ार टेन कितना बचा फोर, तो वो फोर इधर आएगा। फाइव टू ज़ार ten plus four fourteen upon five. लेकिन इसको हम मिक्स्ड में नहीं कन्वर्ट कर सकते क्योंकि ये प्रॉपर फ्रैक्शन है, यहाँ पे डिनोमिनेटर बड़ा है न्यूमरेटर छोटा है। सिर्फ हम इम्प्रॉपर फ्रैक्शन को कन्वर्ट करते हैं मिक्स्ड में। ये हमने फर्स्ट लेक्चर में सीखा है कैसे हम मिक्स्ड को इम्प्रॉपर में करते हैं कन्वर्ट और इम्प्रॉपर फ्रैक्शन को मिक्स्ड में कन्वर्ट कैसे करते हैं, हमने फर्स्ट लेक्चर में सीखा है। अब कुछ नोट हैं, दो नोट लिखे मैंने। Value of the product of two proper fraction is smaller than each of the two fractions. जब हम दो प्रॉपर फ्रैक्शन को प्रोडक्ट करेंगे उसकी जो वैल्यू आएगी वो स्मॉलर होगी, दो ये स्मॉलर होगी each of the two fraction जो हमने जिनका मल्टीप्लाई किया उन दोनों से स्मॉलर होगी। जैसे कि ये दो प्रॉपर fractions थे, इनका मल्टीप्लाई किया वन बाई सिक्स आया हमारे पास, तो ये छोटी होगी इस इस फ्रैक्शन से भी और इससे भी। तो अगर हम देखना चाहें इसको कंपेयर भी करें, न्यूमरेटर सेम है, ये भी मैंने केस पढ़ाया है शायद फर्स्ट लेक्चर के सेकंड लेक्चर, फर्स्ट के सेकंड लेक्चर में इसके फ्रैक्शन के जब हम कंपेयर करते हैं अनलाइक fractions को with same numerator, first case है वहाँ पे न्यूमरेटर यहाँ पे भी वन यहाँ पे भी वन, इन दो को हम कंपेयर करें वन बाई टू और वन बाई सिक्स कौन बड़ी होगी, तो वो वाली फ्रैक्शन बड़ी होगी जिसका डिनोमिनेटर छोटा होगा। तो यहाँ पे टू छोटा है सिक्स से, तो ये वाली फ्रैक्शन बड़ी है वन बाई सिक्स। वही नोट में लिखा है कि जो प्रोडक्ट आएगा वो छोटी हो, छो, प्रोडक्ट की जो वैल्यू होगी वो कम होगी इससे, स्मॉलर होगी इस, इससे भी और इससे भी।
ठीक है, सेम इसी तरह इसको जब कंपेयर करेंगे हम तो यहाँ पे डिनोमिनेटर छोटा है तो यहाँ बड़ा है, तो ये मगर ये ख्याल रखना ऊपर न्यूमरेटर सेम होना चाहिए, या उस लेक्चर में मैंने एक्सप्लेन किया है अच्छे से। और दूसरा नोट है value of the product of two improper fraction is more than each of the two fraction. जब हम इम्प्रॉपर फ्रैक्शन को, ये भी इम्प्रॉपर है ये भी इम्प्रॉपर है, यहाँ पे दोनों में न्यूमरेटर बड़ा है डिनोमिनेटर से, जब हम इम्प्रॉपर फ्रैक्शन को प्रोडक्ट करते हैं तो जो वैल्यू आएगी वो बड़ी होगी इन दोनों फ्रैक्शन से इंडिविजुअली। ठीक है, मतलब फोर्टी टू अपान फिफ्टीन और फोर्टीन अपान फाइव ये सेवन बाई थ्री से भी बड़ी है और सिक्स बाई फाइव से भी बड़ी है। ये पॉइंट्स में आएगा, ये बड़ा होगा इससे भी, ये आएगा five to the ten two point something, ये भी आएगा थ्री टू द टू, मगर ये ज़्यादा क्लोज है, सिक्स के साथ ही है, इसके टेबल के साथ ही है, ये फोर, फोर है आगे, फाइव टू द टेन फिर चार के बाद है, तो ये बड़ी होगी। ये तो यहाँ पे वन पॉइंट समथिंग आएगा, ये तो दिख ही रहा है, ये आएगा वन पॉइंट समथिंग, तो यहाँ पे टू पॉइंट समथिंग, यहाँ पे तो ये इसमें तो पता ही चल ही जाता है कि ये बड़ी है, इसमें टू पॉइंट समथिंग है, इसमें भी टू पॉइंट, लेकिन ये बड़ी है इससे। तो ये दूसरा नोट था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Rohan plants four apple trees in a row in his garden. The distance between the between two adjacent apple trees is three by four meter. Find the distance between the first and the last apple tree. Rohan चार एप्पल ट्री लगाता है अपने गार्डन में और जो डिस्टेंस है दो एडजेसेंट एप्पल ट्री के बीच वो है थ्री बाई फोर मीटर और हमने डिस्टेंस बताना है फर्स्ट और लास्ट एप्पल ट्री के बीच कितना होगा। ये मैं एक्सप्लेन करूंगा अब सोल्यूशन में कि एडजेसेंट का क्या मतलब है, एडजेसेंट क्या चीज़ होती है। ठीक है, तो हम इसका सोल्यूशन करते हैं। Solution, the distance between two adjacent apple trees is equal to three by four meter, ये हमें गिवन है। और एडजेसेंट क्या होता है, देखो हम ये ट्री बनाएंगे, यहीं से मैं बताऊंगा। ये आया फर्स्ट ट्री क्योंकि इसने रो में लगाए हैं, ये आया सेकंड ट्री, ये आया थर्ड ट्री और ये आया फोर्थ ट्री। एडजेसेंट मतलब हुआ दो, इनमें एडजेसेंट कौन है, जो जिसके साथ में है वो। और ये क्योंकि चूंकि ये रो में है तो एक ही बार होगा। फॉर एग्जांपल इसके साथ में सिर्फ यही है, ये दो एडजेसेंट है, इनके बीच में जो गैप है वो थ्री बाई फोर मीटर है। उसके बाद ये इसके साथ एडजेसेंट है, मतलब ये मिडल में है, मिडल भी नहीं, एक्चुअल में पूरा मिडल भी नहीं है, मतलब ये भी मिडल में है, ये भी मिडल में है, ये इसके साथ भी एडजेसेंट है और इसके साथ भी, इसी तरह ये इसके साथ भी एडजेसेंट है, इसके साथ भी। और बताया गया है कि दो एडजेसेंट, कोई भी जो दो एडजेसेंट एप्पल ट्री हैं उनके बीच जो गैप होगा वो थ्री बाई फोर मीटर है। ये दो एडजेसेंट है, इनके बीच गैप है थ्री बाई फोर मीटर। फिर ये दो एडजेसेंट है, इनके बीच भी है थ्री बाई फोर मीटर। फिर ये दो भी एडजेसेंट हैं, इनके बीच भी है थ्री बाई फोर मीटर। ठीक है, ये हमें गिवन है। तो ये होते हैं एडजेसेंट। एडजेसेंट का मतलब ये होता है। ये हाँ वहाँ पे भी होगा आपको लाइंस एंड एंगल में, वहाँ पे भी होता है वो लाइन, लाइन सेगमेंट के एंगल से सिलेबस में, तो वहाँ पे भी एडजेसेंट एंगल क्या होते हैं वहाँ पे भी ये होते हैं, वहाँ मेनली ज्योमेट्री में ये होते हैं। तो हमें बताना है दो के बीच में, तो हमें दिया है कि फर्स्ट और लास्ट के बीच में कितना गैप है। हम सीधा ऐड करेंगे three by three plus three by three plus three by three, तो आएगा नीचे आएगा ये L C M four, three plus three plus three nine by four आएगा। डायरेक्ट भी आएगा और दूसरे वे में भी आएगा। तो अब मैं Rohan planted four apple trees, उसने कितने लगाए हैं, four apple trees in a row, in a row, then number of gaps, number of कितने गैप्स हैं एक रो में जब चार लगाएँगे, first gap, second gap, third gap आया three, therefore the distance between the first and the last apple tree, ये हमने निकालना था, ये कितना आएगा, एप्पल ट्रीज कितने हैं हमारे पास, चार हैं, गैप कितने हैं, थ्री है, और हमने वही गैप का ही डिस्टेंस निकाल के हमें ये टोटल डिस्टेंस निकलेगा। तो कितने गैप है, थ्री, और एक, एक गैप के बीच कितना डिस्टेंस है, three by four, three into three by four, ये आएगा नाइन बाई फोर। और वैसे भी जैसे मैंने डायरेक्ट बोला वैसे भी आप निकाल सकते हो distance between first and the, ये लिखने की ज़रूरत नहीं है, जब आपको ये डायरेक्टली लिख निकाल सकते हो कि तीन गैप बने तो एक का है थ्री बाई फोर, दूसरे का भी थ्री बाई फोर, तीसरे का भी, तो ये ऐड करो तो ये आएगा टोटल फर्स्ट और लास्ट के बीच में। ये फिगर से आपको दिख रहा होगा कि कैसे आ रहा है।
तो ये आया नाइन बाई फोर मीटर इसका आंसर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Rohit reads a book for one complete hour and three by four hours every day. He reads the entire book in six days. How many hours in all were required by him to read the book? Rohit हर दिन एक बुक पढ़ता है, वन से three by four hours, one complete hour and three by three fourth hours her day वो पढ़ता है और वो उस बुक को कंप्लीट करता है छः दिन में, पूरा पढ़ लेता है उस बुक को। और हमने बताना है कि उसको कितने घंटे ओवरऑल लगे उस बुक को कंप्लीट करने में। Solution, time taken by Rohit to read a book every day, कितना टाइम लेता है वो? One complete and three fourth hours. इसको ये मिक्स्ड है, इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करते हैं। फोर वन ज़र फोर प्लस थ्री सेवन अपान में आएगा four, seven by four hours आएगा ये। ही रीड्स, और वो कितने दिन में कंप्लीट करता है? He reads the entire book, he reads the entire book in six days. हमने निकालना है टोटल नंबर ऑफ आवर्स कितने लगे उसको पढ़ने में। Therefore total hours taken by him to read the entire book कितना आएगा? एक दिन में वो पढ़ता है सेवन बाई फोर, ये दिया है, इसको हमने इम्प्रॉपर में कन्वर्ट किया तो ये बनेगा सेवन बाई फोर, और छः दिन में वो कंप्लीट करता है उस बुक को, तो आएगा six into seven by four. इसको जब करेंगे तो ये बनेगा, ये दोनों टू से डिवाइड होता है, ये भी और ये भी, टू टू ज़ार फोर, थ्री टू ज़ार सिक्स, और सेवन थ्री ज़ार twenty one, twenty one upon two. और इसको अगर मिक्स्ड में कन्वर्ट करना चाहो तो सबसे पहले आपने इधर लिखना होगा, जो इधर है वही इधर टू है। अब टेन के ट्वेंटी वन से लेस आना चाहिए हमें किसी नंबर को मल्टीप्लाई करके, और क्लोज भी होना चाहिए वो। टू टेन ज़ार ट्वेंटी और फिर वन इधर, टू टेन ज़ार twenty plus one twenty one upon two hours. और इतना टाइम उसको लगा इस बुक को कवर करने में, इतने घंटे लगे इसको ओवरऑल। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, a car cover 16 kilometer distance using 1 liter of petrol. How much distance will it cover using two, two से three by four liters of petrol? एक कार एक लीटर में 16 किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करती है और हमने निकालना है कि इतने लीटर में वो कितना डिस्टेंस कवर करेगी। In 1 litre Car covers the distance कितना कवर करती है, सिक्सटीन किलोमीटर गिवन है, और हमने निकालना इन टू सही three by four litre. Car covers the distance कितना करेगी, टू से ही थ्री बाई फोर ऑफ सिक्सटीन, मतलब थ्री बाई फोर इंटू सिक्सटीन। इसको जब हम इस इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करेंगे, फोर टू ज़ार एट प्लस थ्री अलेवन, अपान में जो इधर है वही फोर इंटू सिक्सटीन, फोर वन ज़ार फोर, फोर फोर ज़ार सिक्सटीन, तो आएगा eleven into four, eleven into four equal to forty four kilometre. तो यही हमारा आंसर था। इतने टाइम में वो इतना डिस्टेंस कवर करेगी, इतने लीटर में, एक लीटर में सिक्सटीन और टू से थ्री बाई फोर लीटर में फोर्टी फोर किलोमीटर डिस्टेंस कवर करेगी। नेक्स्ट हम सीखेंगे division of whole numbers by a fraction. Whole number को फ्रैक्शन से कैसे डिवाइड करेंगे, इसको भी हम एग्जांपल के थ्रू समझेंगे। जैसे एग्जांपल, जैसे वन है होल नंबर, इसको डिवाइड करना है फ्रैक्शन से, वन बाई टू से। ये क्या आएगा, ये हमने पीछे सीख भी लिया। यहाँ वन ऐसे ही रहेगा, डिवाइड को हम कन्वर्ट करेंगे मल्टीप्लाई में, ठीक है, और ये टर्म फिर जब हम इसको मल्टीप्लाई में करते हैं ये टर्म रिवर्स हो जाएगी। यहाँ पे है वन बाई टू, ये आएगा टू बाई वन, मतलब यहाँ पे जो डिनोमिनेटर था वो यहाँ न्यूमरेटर में आया, जो यहाँ पे न्यूमरेटर में था वो यहाँ डिनोमिनेटर में आएगा, तो ये आएगा टू के इक्वल। इसी तरह अगर three divided by one by four होगा, इसको लिखेंगे हम मल्टीप्लाई, डिवाइड को हम कन, ये कन्वर्ट किया मल्टीप्लिकेशन में, वन बाई फोर को हम लिखेंगे अब फोर बाई वन, क्योंकि ये साइन चेंज हुआ मल्टीप्लाई में और ये भी रिवर्स होगा, उल्टा होगा, तो ये बनेगा three into four equal to twelve. तो ऐसे हम डिवाइड करते हैं होल नंबर को फ्रैक्शन के साथ। कोई भी होल नंबर हो आपको, आप वो इजीली कर सकते हो। अब नेक्स्ट हम करते हैं reciprocal of a fraction. Reciprocal of a fraction ये क्या होता है, इसको पहले मैं एग्जांपल से करूंगा, फिर मैं डेफिनेशन इसकी लिखाऊंगा आपको। वन बाई टू हमने एग्जांपल ली, तो its reciprocal is two by one, मतलब डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर को हम चेंज करते हैं तो ये रेसिप्रोकल बन जाता है। टू बाई वन रेसिप्रोकल है इसका और वन बाई टू इसका है, दोनों का है। इसी तरह अगर थ्री बाई सेवन हो तो इट्स रेसिप्रोकल इज, ये उलट होगा, यहाँ पे डिनोमिनेटर में सेवन था, यहाँ न्यूमरेटर में आया, यहाँ पे न्यूमरेटर में थ्री था, यहाँ डिनोमिनेटर में आया, तो ये है। तो जो स्टैंडर्ड डेफिनेशन है मैथमेटिकल्स के एंगल से, वो तो मैंने डायरेक्ट हिसाब बताया आपको, तो वो क्या है, The non zero numbers whose product with each other oh, with each other is 1 are called the reciprocal of each other. तो मैं बताऊंगा एग्जांपल में क्या है ये जो मैंने बताया डेफिनेशन में। Three by seven into seven by three. देखो द नॉन जीरो नंबर, वो नॉन जीरो नंबर जिनका प्रोडक्ट आपस में, प्रोडक्ट करने के बाद आपस में वन के बराबर आया तो उन नंबर्स को कहा जाता है रेसिप्रोकल ऑफ ईच अदर। देखो अब थ्री भी कैंसिल हुआ, three three cancel, seven seven cancel, कितना बचा वन। तो वही डेफिनेशन बताते हैं कि वो नंबर जिनका प्रोडक्ट वन के बराबर आएगा तो उनको रेसिप्रोकल कहते हैं। तो वही हमने ऊपर भी पढ़ा, थ्री बाई सेवन को जब उलट करेंगे बनेगा सेवन बाई थ्री, ये इसका रेसिप्रोकल है, और सेवन बाई थ्री का रेसिप्रोकल थ्री बाई सेवन है। देयरफॉर कोई भी इस टाइप के नंबर उनको हम रेसिप्रोकल्स कहते हैं एक दूसरे का। Three by seven is reciprocal of seven by three and seven by three is reciprocal of three by seven. दोनों आपस में एक ही नंबर नहीं है, ये इसका रेसिप्रोकल है और ये इसका रेसिप्रोकल है। रेसिप्रोकल मतलब होता है हिंदी या उर्दू में उलट, उसका उलट क्या होगा। अब नेक्स्ट है हमारा division of fraction by a whole number. Division of fraction by a whole number. अब फ्रैक्शन को डिवाइड करना है होल नंबर के साथ। जैसे ये कोई फ्रैक्शन है थ्री बाई फोर, इसको डिवाइड करेंगे होल नंबर से थ्री से। इसी को हम लिख सकते हैं three by four divided by three by one, क्योंकि अगर हम थ्री को वन से डिवाइड करेंगे थ्री आएगा, मतलब सेम ये थ्री आएगा। वो हमने सीख लिया। अब थ्री बाई फोर यहाँ पे डिवाइड है, इसको हम कन्वर्ट करेंगे मल्टीप्लाई में और ये फ्रैक्शन उल्टी हो जाएगी, थ्री बाई वन की जगह आएगी वन बाई थ्री। मतलब जो डिवाइड में दिया होगा जब हम ऑपरेशन चेंज करते हैं तो फिर आया मल्टीप्लाई, तो फिर जो इसका रेसिप्रोकल होगा इस फ्रैक्शन का, यह है थ्री, तो इस फ्रैक्शन का जो रेसिप्रोकल है वो हमने मल्टीप्लाई में लिखना है, ठीक है। जैसे थ्री बाई वन का रेसिप्रोकल है वन बाई थ्री, मैंने ऊपर बता दिया कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर इंटरचेंज होते हैं रेसिप्रोकल के केस में। ये बनेगा थ्री, थ्री वन ज़ार थ्री, फोर थ्री ज़ार ट्वेल्व, इसको जब सॉल्व करेंगे थ्री वन ज़ार थ्री, थ्री फोर ज़ार ट्वेल्व तो ये आएगा वन बाई फोर के इक्वल। ये भी थ्री के टेबल में आता है, ये भी थ्री के टेबल में आता है, तो मतलब थ्री से इसको भी डिवाइड किया, इसको भी थ्री से जब डिवाइड किया आया वन, इसको जब डिवाइड किया आया फोर। तो इस तरह से हम डिवाइड करते हैं। अगर कोई मिक्स्ड फ्रैक्शन दी होगी डिवाइड करना हो, जैसे फोर से ही थ्री बाई सेवन को डिवाइड करना है हमने थ्री से ही टू बाई सेवन से। पहले इसको हम इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करेंगे। सेवन फोर ज़ा twenty eight plus three thirty one आया, थर्टी वन ऊपर, तो नीचे क्या है सेवन लिखा सेवन। इसको डिवाइड करना है हमने किससे, इस नंबर से, ये भी आएगा सेवन थ्री ज़ार twenty one plus two twenty three upon में आएगा सेवन। अब देखो, अब जब हम ऑपरेशन चेंज करेंगे डिवाइड की जगह, फर्स्ट टर्म तो सेम रहेगी थर्टी वन बाई सेवन से, ये वाली डिवाइड की जगह जब हमने मल्टीप्लाई में लिखा तो मतलब इसको मल्टीप्लाई में किया, इसका उलट ऑपरेशन है डिवाइड का, रेसिप्रोकल ऑपरेशन है मल्टीप्लाई, तो ये इसका भी रेसिप्रोकल लिखना है इस नंबर का, तो इसका रेसिप्रोकल क्या है सेवन बाई ट्वेंटी थ्री, मतलब उलट करना है सीधा जैसे हिसाब में। तो ये सेवन और सेवन कैंसिल होगा तो ये आएगा thirty one upon twenty three. तो अगर ऐसे भी आपको दिया हो डिवाइड करना तो आप घबराना नहीं कि ये कैसे करना है, हमसे नहीं होगा, तो बस इसको ऐसे ही करना, इम्प्रॉपर में कन्वर्ट, उसके बाद डिवाइड करना, ऐसे सिंपल वे में है। अब हम नेक्स्ट पढ़ेंगे मल्टीप्लिकेशन ऑफ Decimals. होप आपको समझ आ रही होगी, आप लेक्चर एंजॉय कर रहे होंगे, क्योंकि कुछ नई चीज़ अगर सीखने को मिले तो समझ भी आए तो मज़ा आता है, स्पेशली मैथमेटिक्स के केस में। मल्टीप्लिकेशन ऑफ Decimals, इसको भी हम एग्जांपल के थ्रू करेंगे। ये ध्यान रखना, ये थोड़ा आपको प्रॉब्लम भी आती होगी, हर किसी को आती है ये डेसिमल की मल्टीप्लाई करने में। जीरो बाई वन को हम करेंगे जीरो बाई वन एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे। देखो अब जीरो बाई वन को हम वन बाई टेन लिख सकते हैं, हमने सीखा है कैसे करते हैं हम डेसिमल को कन्वर्ट फ्रैक्शन में। यहाँ पे वन ये ऐसे ही आएगा, पॉइंट हटाने के लिए हम नीचे उतना जीरो लगाते हैं, पॉइंट की जगह आया वन, पॉइंट के इस साइड है वन, राइट साइड है वन डिजिट, तो उतने जीरो लगाते हैं। और सेम इधर भी आएगा वन बाई टेन, तो मल्टीप्लाई करेंगे one into one upon ten into ten, ये बनेगा वन बाई हंड्रेड। ठीक है, तो अब क्वेश्चन हमें पॉइंट में है तो अब फिर से हम इसको पॉइंट में कन्वर्ट करेंगे। देखो नीचे कितने जीरो हैं, टू जीरो, ये भी मैंने बता दिया है कैसे लगाते हैं फ्रैक्शन से, कैसे डेसिमल में कन्वर्ट करते हैं हम। यहाँ से हम पहले क्या डेसिमल को कन्वर्ट किया हमने फ्रैक्शन में, अब फ्रैक्शन को फिर से हमने करना है डेसिमल में कन्वर्ट, ये हमने सीखा हुआ है पिछले लेक्चर में।
तो टू जीरोज हैं तो दो डिजिट छोड़ के लेफ्ट की तरफ आना है हमने राइट से, तो पॉइंट लगाना है। एक तो ऑलरेडी वन है, छोड़ दिया हमने ये, इसको मैं नीचे लिखता हूँ। एक तो वन है, छोड़ दिया, फिर अगर कोई और डिजिट होता फिर वो छोड़ के आना था, लेकिन यहाँ पे है नहीं तो फिर हम जीरो लगाते हैं, ठीक है, फिर लगेगा पॉइंट। मतलब पॉइंट के इस साइड उतने ही डिजिट आएंगे जितने नीचे जीरो है। लेकिन ख्याल रखना कि अगर ऊपर एक ही हो या कम हो, नीचे जीरो ज़्यादा हो तो फिर आप जीरो लेफ्ट में लगाओगे, इस साइड नहीं लगाना, ये लेफ्ट में, ये अलग बनेगा, ये बनेगा, अगर राइट साइड लगाओगे वो टेन बनेगा। हमने लेफ्ट में, लेफ्ट की तरफ जाना है, ये याद रखना। ये आया जीरो पॉइंट जीरो वन। देखो कितना इजी वे में किया हमने इसको। इसी तरह से अगर दूसरी एग्जांपल करते हैं, zero point two into zero point three, इसको भी लिखेंगे हम two by ten same, point के साइड वन डिजिट तो आया वन के साथ जीरो, पॉइंट की जगह हमने लिखा वन, पॉइंट के साइड एक डिजिट तो वो जीरो, थ्री बाई टेन, इसको मैं डायरेक्ट एक स्टेप करूंगा, टू थ्री ज़ार सिक्स, टेन इंटू टेन हंड्रेड, फिर नीचे दो जीरो आए तो दो डिजिट छोड़ के पॉइंट लगाना, एक तो छः है, दूसरा डिजिट इधर है नहीं तो लगाया हमने जीरो, तो फिर आएगा पॉइंट, मतलब जीरो पॉइंट जीरो सिक्स। अब देखो अगर डायरेक्टली ये करना होता, जैसे ये है थ्री टू ज़ार, पॉइंट बोल जाओ, अभी शॉर्टकट में बताता हूँ, थ्री टू ज़ार सिक्स लिखा आपने सिक्स, फिर पॉइंट के इधर कितना डिजिट है, एक डिजिट है, एक इधर है, कितने डिजिट हुए, one plus one two digit, मतलब टू जितने डिजिट ये ऐड करके होंगे दोनों के, तो उतने पॉइंट ये डिजिट छोड़ के आपने पॉइंट लगाना है। सिक्स आया था ना हमें थ्री टू ज़ार सिक्स, तो फिर दो डिजिट छोड़ के पॉइंट लगाना था, लगाया जीरो आया ये। या फिर इसको माइंड में ही कर सकते हो आप कि यहाँ पे हमने पॉइंट हटाने के लिए नीचे टेन लिखा, इधर भी हमने टेन लिखा, तो बना ऊपर बना टू थ्री ज़ार सिक्स, नीचे आया हंड्रेड, तो बस ऐसे ये स्टेप यहाँ से आप ये स्टेप डायरेक्ट माइंड में कर सकते हो, ठीक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, the length of a rectangle is 7.1 centimetre and its breadth is 2.5 centimetre, what is the area of the rectangle. देखो जो ये हम पॉइंट में अभी सीखा मल्टीप्लाई हमने, ये जरूरी नहीं है कि इसी यूनिट में आपको यूज होगा, ये आगे भी जैसे अब ज्योमेट्री का क्वेश्चन है ये, तो वहाँ भी यूज होता होगा, तो वहाँ भी आपको आना चाहिए। जो ये बेसिक चीज़ें हैं वो ये डेसिमल और फ्रैक्शन, ये आपको आना चाहिए, क्योंकि ये कैलकुलेशन में कहीं भी यूज हो सकता है, चाहे ज्योमेट्री का क्वेश्चन हो या कोई ऐसे ही क्वेश्चन हो, तो वो वहाँ पे यूज होगा। जैसे ये क्वेश्चन है, ये ज्योमेट्री का क्वेश्चन है। तो हमें लेंथ है रेक्टेंगल की 7.1 सेंटीमीटर, ब्रेड्थ है 2.5 और हमने बताना है एरिया। तो हमें एरिया पता होता है रेक्टेंगल का होता है लेंथ इंटू ब्रेड्थ, तो मतलब 7.1 को मल्टीप्लाई करना है 2.5 से, तो हमें रिजल्ट आ जाएगा डायरेक्टली, ठीक है। तो हम करते हैं लेंथ ऑफ रेक्टेंगल कितनी है? Seven point one centimetre. Breadth of rectangle है 2.5 सेंटीमीटर। देखो एरिया क्या होगा? एरिया होता है, एरिया ऑफ रेक्टेंगल होता है लेंथ इंटू ब्रेड्थ। मैं शॉर्ट में लिखूंगा L is for length, B is for breadth. तो लेंथ कितनी है? 7.1 सेंटीमीटर। ब्रेड्थ कितनी है? 2.5। इन दो को मल्टीप्लाई करने के बाद जो आएगा वो। अब देखो इधर भी पॉइंट आया, आप चाहो तो 71 अपॉन 10, 25 अपॉन 10 कर सकते हो, लेकिन आप डायरेक्टली भी कर सकते हो। 71 इंटू 25 करोगे जो आएगा, उसके बाद यहाँ पे पॉइंट के साइड एक डिजिट है, इधर भी एक डिजिट है, मतलब दो डिजिट है, तो दो डिजिट छोड़ के आपने पॉइंट लगाना है। तो मैं इधर इसको बताऊंगा ऐसे ही 71 अपॉन 10 इंटू 25 अपॉन 10। एग्जाम में अगर वैसे डायरेक्ट ना आए तो आप ऐसे भी कर सकते हो, ये 5 सेकंड एक्स्ट्रा लगेंगे आपको। अपॉन में आए 10 इंटू 10 100, तो 71 इंटू 25 करना है अपने ऊपर। इधर 71 इंटू 25 जब हम करेंगे, फाइव वन ज़ार फाइव, फाइव सेवन ज़ार थर्टी फाइव, ये खाली टू वन ज़ार टू, टू सेवन ज़ार फोर्टीन। इसको जब ऐड करेंगे हमारे पास कितना आएगा टोटल, फाइव का five, five two seven, three four seven और ये वन, ये आया हमारे पास one seven seven five upon hundred. तो जब पॉइंट लगाएंगे दो वन सेवन सेवन फाइव हमारे पास ये है ये, तो जब ये इन जीरोस को हटाएंगे तो डेसिमल लगेगा, तो दो डिजिट छोड़ के एक दो, तो यहाँ पे लगेगा ये, तो ये आया इसका एरिया। तो ये लिखने की ज़रूरत भी नहीं है, आप डायरेक्टली कर सकते हो माइंड में कि 71 को यहाँ पे पॉइंट हटाया, इधर नीचे 10 आया, इधर भी नीचे 10 आया, तो 10 इंटू टेन हंड्रेड, सिर्फ इन दो को मल्टीप्लाई करो आप, तो फिर 100 की जगह दो, दो, दो डिजिट छोड़ के पॉइंट लगाओगे आप एग्जाम में। ये सब चीज़ें आपको आ जाएंगी जब आप प्रैक्टिस करोगे। अब आप प्रैक्टिस करोगे नहीं फिर थोड़ा मुश्किल हो जाता है ये। अब कुछ एग्जाम्पल फिर करेंगे मल्टीप्लिकेशन के रिलेटेड ही होंगी ये डेसिमल की। जैसे वो तो हमने 2 पॉइंट का सीखा, दो डेसिमल नंबर हो, अगर एक होल नंबर हो और एक डेसिमल हो उसको कैसे करना है। देखो मैं चाहूँ तो इसको डायरेक्टली कर लूँगा, आप भी कर सकते हो। एट सिक्स आर फोर्टी एट का एट कैरी फोर, अब इधर कोई डिजिट नहीं है, लगा पॉइंट, तो एट फोर ज़ा थर्टी टू और प्लस वो कैरी वाला फोर कितना बना thirty two plus four thirty six. आप डायरेक्टली कर सकते हो मल्टीप्लाई। अगर ऐसे ना आए तो जो मैंने मेथड बताया eight into forty six upon, यहाँ पॉइंट के इस साइड एक डिजिट है तो अपॉन में आएगा 10, तो फिर इसको करो आप तो वो वही आएगा।
ऊपर आएगा। अब फिर से आप सेम करोगे जैसे मैंने ऊपर मल्टीप्लाई किया, एट सिक्स ज़ार फोर्टी एट का eight carry four, eight four ज़ार thirty two plus four thirty six upon ten, कितना आएगा ये, एक डिजिट छोड़ के पॉइंट आएगा, थ्री सिक्स एट है ये ऊपर नंबर, नीचे एक जीरो है, इसको जब कन्वर्ट करेंगे डेसिमल एक डिजिट छोड़ के पॉइंट आएगा, तो ये आएगा, ये सेम आएगा। लेकिन कोशिश करो इस जैसे मैंने ऊपर बताया ऐसे करने की, टाइम आपका सेव होगा। देखो इसमें कितना लिखना पड़ा, इसमें डायरेक्ट किया हमने। इसी तरह से एक और एग्जांपल करेंगे, two into zero point eight six जब करेंगे डायरेक्टली करेंगे फिर भी, टू सिक्स आर ट्वेल्व का टू कैरी वन, टू एट जार सिक्सटीन तो प्लस कैरी वाला वन कितना बना सेवनटीन, सेवनटीन का सेवन कैरी फिर वन। अब इधर कोई डिजिट नहीं है, इधर लगा पॉइंट, इधर है जीरो, टू जीरो जार जीरो, टू को जब जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे आएगा जीरो, लेकिन कैरी वाला वन हमने इधर लाया तो वो वन इधर आएगा, बनेगा वन पॉइंट सेवन टू। या फिर आप वैसे ही करोगे एटी सिक्स अपान ये R two into eighty six upon ten, ये बनेगा one seventy two upon ten equal to one point seven two, नहीं हंड्रेड आएगा यहाँ पे क्योंकि पॉइंट के साइड दो डिजिट हैं, तो ये बनेगा वन पॉइंट सेवन टू, टेन नहीं आएगा हंड्रेड आएगा। नेक्स्ट है multiplication decimal numbers by ten, hundred और थाउजेंड। डेसिमल नंबर को जब टेन, हंड्रेड या थाउजेंड से करेंगे तो क्या आएगा हमारे पास, मैं एक ही एग्जांपल लूंगा तीनों के लिए। देखिए ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सेवन, इसको जब हम टेन से मल्टीप्लाई करेंगे, जब हम डिवाइड करते हैं टेन के मल्टीपल्स में जैसे टेन, हंड्रेड वगैरह, तो पॉइंट लगाते हैं हम राइट से, पॉइंट को हम मूव करते हैं राइट से लेफ्ट की तरफ। लेकिन जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो पॉइंट को हम लेफ्ट से राइट की तरफ लेंगे, ठीक है। एक यहाँ पे एक ही जीरो है तो यहाँ पे एक ही स्टेप हम, मतलब टेन है तो एक ही जीरो है, तो एक स्टेप पॉइंट को आगे लेंगे, ये बनेगा, आगे लेंगे तो ये बनेगा point seven, zero point seven बनेगा। फिर ये इधर से पीछे जितने जीरो लगाओ उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, या इधर से आगे भी जीरो लगाओ उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये पॉइंट यहाँ से इधर बना, ये जीरो पीछे आया, बना जीरो पॉइंट सेवन, ठीक है। इसी को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड के साथ, zero point zero same number लेंगे अब समझ के लिए, हंड्रेड के साथ। अब देखो दो जीरो हैं तो दो, दो पॉइंट को हमने लेफ्ट से राइट की ओर दो स्टेप लेना है, दो डिजिट के, के बाद लगाना है। एक डिजिट ये है, दूसरा डिजिट ये है, तो ये बनेगा सेवन पॉइंट सेवन आएगा सीधा। यहाँ इसी को हम सेवन पॉइंट जीरो भी कह सकते हैं क्योंकि इधर से आगे जीरो का जीरो लगाएं या न लगाएं कोई फर्क नहीं होगा।
इसी तरह से अगर हम इसी नंबर को मल्टीप्लाई करेंगे 0.07 को हम अब थाउजेंड से करेंगे मल्टीप्लाई। अब देखो, अब हमने तीन स्टेप लेना है आगे की ओर। दो स्टेप से तो हम सेवन तक पहुंच गए, एक ए, एक जीरो काटा इधर तो पहुंचे इधर, दूसरा जीरो काटा इधर तो पहुंचे इधर सेवन। अब जो एक्स्ट्रा बचा तो इसको सीधा मल्टीप्लाई करेंगे इससे, सेवन टेन ज़ार सेवेंटी, ठीक है, क्योंकि यहाँ सिर्फ दो डिजिट है, मल्टीप्लाई हमने तीन जीरो से किया, मतलब वन के साथ थ्री जीरोज हैं, तो वो दो तो दो जीरो, दो पॉइंट के इस पॉइंट को ख़त्म करने के लिए दो जीरो हमने काट लिए, फिर टेन बचा उसको मल्टीप्लाई करेंगे। तो ऐसे है multiplication of decimal number by ten, hundred और थाउजेंड। अब करेंगे same division of decimal numbers by ten, hundred और थाउजेंड। अभी हमने मल्टीप्लाई किया और वो मैंने ही पहले ही बता दिया आपको कि जब हम डिवाइड करेंगे तो लेफ्ट की ओर पॉइंट को लाना है इधर से इस साइड की तरफ, जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो लेफ्ट से राइट की ओर जाना है हमने। जैसे एग्जांपल है <clears throat> थर्टी वन पॉइंट फाइव को हमने डिवाइड करना है टेन से, थर्टी वन फाइव इसको डिवाइड करना है टेन से। अब मैं डायरेक्टली भी बताऊंगा, अगर ना भी आए समझ तो दूसरे हिसाब से भी करोगे आप इसको। डायरेक्टली ये है, इधर कितने जीरो है वन, मतलब इसको हम लिख सकते हैं। जब नीचे होता है वो मैंने पहले भी सिखाया आपको, तो पॉइंट हमने राइट से लेफ्ट की ओर लेना, ये बनेगा थ्री पॉइंट वन फाइव। पॉइंट इधर था तो एक जीरो है नीचे, तो इसको हमने जीरो को ख़त्म करने के लिए, इस टेन को ख़त्म करने के लिए एक स्टेप पीछे गए हम, ये बनेगा थ्री पॉइंट वन फाइव। अगर ऐसे भी ना आए समझ, बट ऐसे ही आनी चाहिए आपको। तो दूसरा मेथड ये है, थर्टी वन पॉइंट फाइव को आप लिखोगे थ्री हंड्रेड फिफ्टीन, इसको ख़त्म किया पॉइंट को लिखा टेन, डिवाइड की जगह आपने लिखा मल्टीप्लाई, इस टेन की जगह फिर वन बाई टेन। ये टेन आया इस पॉइंट को रिमूव करने के बाद, और ये वन बाई टेन इस टेन को जब मल्टीप्लाई, ये डिवाइड को हमने मल्टीप्लाई में कन्वर्ट किया और ये टेन आया वन बाई टेन के बराबर, ये बनेगा थ्री फिफ्टीन अपॉन हंड्रेड। दो डिजिट छोड़ के पीछे की ओर पॉइंट लगेगा तो ये बनेगा थ्री पॉइंट वन फाइव, सेम आएगा। लेकिन आपको ये वाला मेथड रखना होगा याद, डायरेक्ट मेथड, टाइम बचाने के लिए। अगर एक और को इसी की एग्जांपल लेंगे हम, इसी तरह से अगर, अगर यही नंबर डिवाइड किया होता हमने हंड्रेड से तो पॉइंट लगता इधर, ठीक है, एक, ए, एक डिजिट छोड़ के फिर पीछे आता। अगर फिर हंड्रेड से फिर थाउजेंड से किया होता, एक और जीरो बढ़ता, फिर यहाँ पे डिजिट नहीं था हमें कोई, फिर हमें इधर जीरो लगाना था, ठीक है। चाहे मैं इसी को ही लूँगा, थर्टी वन पॉइंट फाइव को डिवाइड करेंगे हम हंड्रेड से, ये आएगा thirty one point five divided by hundred. ये स्टेप लिखने की भी ज़रूरत नहीं है, आपको फर्स्ट से सीधा लास्ट पे जाना होगा। अब देखो, एक तो ये ऑलरेडी क्वेश्चन का है पॉइंट, मतलब एक डिजिट छोड़ के, तो नीचे है दो ज़ीरो, तो दो डिजिट और छोड़ने हैं लेफ्ट की ओर हमने, तो दो ज़ीरो छोड़ के हम पहुंचेंगे पॉइंट थ्री वन फाइव बटा मतलब ज़ीरो पॉइंट थ्री वन फाइव। आपको यहाँ से सीधा ये यहाँ आना है, ये भी नहीं लिखने की ज़रूरत है। जब डिवाइड है आपको पता ही है डिवाइड अपान में आएगा। अच्छा, अगर इसी को हम डिवाइड करेंगे अपान थाउजेंड से, मतलब thirty one point five divided by one thousand. अब देखो नीचे तीन ज़ीरो है, तीन डिजिट पॉइंट को हमने थ्री डिजिट छोड़ के लेफ्ट को लेना है, फिर पॉइंट लगाना है। ये फाइव तो अपनी जगह रहेगा, एक ज़ीरो काटा तो एक डिजिट लेफ्ट की ओर आए, आया पॉइंट इधर के लिए, फिर दूसरा ज़ीरो काटा तो आया पॉइंट इधर के लिए थ्री। अब एक और ज़ीरो बचा लेकिन ऊपर डिजिट नहीं है, तो अब हमने ज़ीरो अपना लगाना है इधर, फिर लगेगा पॉइंट, ये बनेगा zero point zero three one five. तो ऐसे लगा लगाते हैं जब डिवीजन करते। तो मैंने ये मतलब आपको मल्टीप्लाई भी दिखा दिया कैसे करते हैं और डिवाइड भी देख लिया हमने। होप आपको ये दोनों चीज़ें समझ आई होंगी कि मल्टीप्लाई कैसे करते हैं डेसिमल नंबर को टेन के साथ, कैसे हम पॉइंट को कहाँ की ओर लेते हैं और डिवीजन में किस साइड में लेते हैं हम। ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, टिप्स पे पता होनी चाहिए। अब नेक्स्ट हम सीखेंगे डेसिमल नंबर को हम कैसे डिवाइड करते हैं होल नंबर से। एग्जाम्पल है 6.4 को डिवाइड करना है 2, इसको लिख सकते हैं सिक्स सिक्स पॉइंट फोर, इस टू को लिख सकते हैं सिक्सटी फोर को, सिक्स पॉइंट फोर को हम लिख सकते हैं सिक्सटी फोर अपान टेन, मतलब ये पॉइंट हटाया तो इधर टेन आया हमें, और जो ये वन अपान ये टू अपान टू है इसको लिखेंगे आगे है वन बाई टू, तो ये आएगा टू वन ज़ार टू, थर्टी टू टू ज़ार सिक्सटी फोर, तो ये आएगा थर्टी टू अपान टेन। जब पॉइंट लगाएंगे ये बनेगा थ्री पॉइंट टू। अगर इसी को आप डायरेक्टली मैं बताता सिक्सटी फोर पॉइंट टू को वैसे करने की ये ये समझ के लिए मैंने बताया, अगर जब आपको समझ आएगी तो आप डायरेक्ट किया करोगे। अब हमने डिवाइड करना है, जब मल्टीप्लाई हम करते हैं तो राइट से लेफ्ट की ओर करते हैं और जब डिवाइड करेंगे लेफ्ट से राइट की ओर, ऐसे करना है। पहले हमने इसको करना है डिवाइड, टू थ्री ज़ार सिक्स हो गया कंप्लीटली डिवाइड, कुछ नहीं बचा। फिर लगा पॉइंट टू टू ज़ार फोर, सीधा आएगा थ्री पॉइंट टू, ऐसे भी आएगा डायरेक्टली।
इसी के रिलेटेड कोई और एग्जांपल लेंगे हम। One two point nine six divided by four, इसको हम लिख सकते हैं, ये हमारे पास one two nine six upon four, इसको लिख सकते हैं वन टू नाइन सिक्स। इस पॉइंट को रिमूव करने के लिए नीचे हमने हंड्रेड लिखा और इस फोर वन बाई फोर को ऐसे लिखा हमने, और इस वन बाई फोर फोर को हमने ऐसे लिखा। फिर अब देखो जब इसको हम डिवाइड करेंगे फोर से ये हो जाएगा डिवाइड, फोर वन ज़ार फोर, फोर थ्री ज़ार ट्वेल्व, कंप्लीटली हो गया। फिर फोर टू ज़ार एट, इधर बचा वन बना सिक्सटीन, फोर फोर ज़ार, इससे ये थ्री ट्वेंटी फोर से डिवाइड होता है, ये बनेगा three twenty four upon hundred, तो ये बनेगा थ्री पॉइंट टू फोर, दो डिजिट छोड़ के पॉइंट आएगा राइट से लेफ्ट की ओर। अगर इसी को हम डायरेक्टली करते जैसे ऊपर भी हमने किया फोर से सीधा देखो फोर थ्री ज़ार ट्वेल्व, फिर इधर कोई डिजिट नहीं है तो पॉइंट, फोर टू ज़ार एट, नाइन में से एट बचा वन, वन को इससे जोड़ लिया बना सिक्सटीन, फोर फोर था सिक्सटीन, डायरेक्टली ऐसे आएगा। अब नेक्स्ट है division of a decimal number by another decimal number. Lecture बहुत लंबा हो गया, ये थक भी गया हूँ मैं, बट अब कंप्लीट करेंगे, अब थोड़ा सा ही बचा है। Division of a decimal number by another decimal number, एक डेसिमल नंबर को दूसरे डेसिमल नंबर से हम कैसे डिवाइड करते हैं वो सीखेंगे हम। एग्जाम्पल के थ्रू ही सीखते हैं। ट्वेंटी फाइव पॉइंट फाइव को डिवाइड करेंगे अगर हम ज़ीरो पॉइंट फाइव से, ये किसके बराबर है, twenty five point five divided by zero point five. इसी को लिखेंगे हम पहले, इस वाले स्टेप को ही नीचे लेंगे, ये लिखने की ज़रूरत भी नहीं थी। अब इस पॉइंट को जब हम रिमूव करेंगे तो ये बनेगा two five five upon ten, इसको डिवाइड करना है, इस पॉइंट को रिमूव करेंगे ये बनेगा फाइव अपॉन टेन। अब इस डिवाइड को हम मल्टीप्लाई में कन्वर्ट करेंगे, two five five upon ten तो ऐसे ही आएगा, ये कन्वर्ट होगा मल्टीप्लिकेशन में और ये टर्म इंटरचेंज हो जाएंगे, ये बनेगा टेन बाई फाइव। ये पीछे से ही हम करते आ रहे हैं और टेन टेन कैंसिल हो जाएगा, ये बनेगा फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव और फाइव अंदर फाइव, ये बनेगा फिफ्टी वन के बराबर। अगर अब इसको भी डायरेक्टली करना होता, ऐसे भी कर सकते हैं हम, या फिर दूसरा मेथड बताऊंगा मैं, twenty five point five upon zero point five है। इस पॉइंट को रिमूव करने के लिए हम टेन से ऊपर भी मल्टीप्लाई करेंगे, इधर भी टेन से मल्टीप्लाई करेंगे, ताकि क्योंकि वो हम कर सकते हैं एज इक्विवेलेंट फ्रैक्शन के तौर पे। तो ऊपर किया हमने two five five point five, इसको मल्टीप्लाई किया टेन से, नीचे भी टेन से करेंगे, जीरो पॉइंट फाइव को मल्टीप्लाई किया फिर टेन से, ठीक है, सेम नंबर से ऊपर भी नीचे भी। इससे ये पॉइंट रिमूव होगा, ऊपर ये बनेगा two five five upon five, यहाँ से भी पॉइंट रिमूव होगा तो यहाँ भी आएगा फाइव, ये फिर आएगा टू फाइव, ये ये कैंसिल हुआ था, फिर हमने टू फाइव फाइव को डिवाइड किया फाइव से, ये आया था फिफ्टी वन, ठीक है। तो ये ऐसे करते हैं हम डिवाइड डेसिमल नंबर को दूसरे डेसिमल नंबर के साथ, डेसिमल नंबर से। एक और एग्जांपल लेते हैं समझ के लिए, जैसे twenty seven upon zero point zero three है, ये ऊपर अब होल नंबर है, नीचे डेसिमल नंबर है। देखो अब ट्वेंटी सेवन को हम ऐसे ही लिखेंगे, इसको लिखेंगे one upon zero point zero three, twenty seven ऐसे ही आएगा इंटू इस जो ये वाली फ्रैक्शन है one point one upon one point zero point zero three, इसको हम नीचे से ये पॉइंट हटाएंगे, इसको हम इक्विवेलेंट फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे। वो कैसे आएगा जीरो पॉइंट जीरो थ्री, इसको जब हम कंप्लीटली ये पॉइंट हटा देंगे तो इसको हमें पॉइंट के साइड दो डिजिट है तो मतलब दो हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, लेकिन अगर नीचे किया तो ऊपर भी करना पड़ेगा, अपनी मर्जी से तो हम कर नहीं सकते। ये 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 कैंसिल होगा, सेम आएगा ऊपर वाला। तो आप देखो ये आया ट्वेंटी सेवन हंड्रेड बनेगा, twenty seven into one into hundred बना ट्वेंटी सेवन हंड्रेड, यहाँ से नीचे से ये बनेगा थ्री, पॉइंट रिमूव होगा दो डिजिट के बाद पॉइंट राइट की ओर जाएगा थ्री, तो ये बनेगा नाइन हंड्रेड, ठीक है, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन तो बना नाइन हंड्रेड। या फिर और twenty seven upon zero point zero three, जैसे हमने उधर सेकंड वाला मेथड अप्लाई किया, नीचे कितने की ज़रूरत है हमें मल्टीप्लाई करने की ताकि पॉइंट रिमूव हो, हंड्रेड की, तो ऊपर भी हम हंड्रेड से ही मल्टीप्लाई करेंगे, हम सेम नंबर से करने, मतलब हमने इस फ्रैक्शन की इक्विवेलेंट फ्रैक्शन बना, बनाई है, ये बना twenty seven hundred upon three, फिर आया नाइन हंड्रेड। चाहे वैसे करो या ऐसे करो, रिजल्ट आपके पास सेम आएगा। अब इस बेसिस पे एक क्वेश्चन करते हैं, एक दो क्वेश्चन हैं ये।
अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, a car covers a distance of 55 point, इधर पॉइंट है, 3 kilometre in 1 litre of petrol, how much distance will it cover in 10 litre of petrol. ये इस टाइप का क्वेश्चन पीछे भी हमने किया हुआ है। एक कार डिस्टेंस कवर करती है 55.3 किलोमीटर एक लीटर पेट्रोल में, और हमने बताना है कि 10 लीटर पेट्रोल में वो कितना करेगी। सीधा मतलब 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो रिजल्ट आ जाएगा हमारे पास डायरेक्टली, उतना लिखने की जरूरत नहीं है आपको। अब समझ के लिए मुझे लिखना तो पड़ेगा, in 1 litre distance covered by car, सीधा लिखूंगा मैं डिस्टेंस कवर्ड कितना है 55.3 kilometre, therefore in 10 litre distance cover कितना आएगा 55.3 इंटू 10। तो वो हमने सीख लिया, जब मल्टीप्लाई करते हैं तो पॉइंट आगे की ओर जाएगा तो ये बनेगा 553 किलोमीटर, ये इसका आंसर है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है इसी के रिलेटेड है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है इसी के रिलेटेड है, इसको मैंने उल्टा किया, पहले वहां पे था 1 लीटर में का दिया था और 10 का निकालना था, यहाँ पे है a car covers distance of 553 kilometre in 10 litre of petrol, how much distance will it cover in 1 litre. तो 10 लीटर पेट्रोल में वो इतना करती है जो ऊपर हमने निकालना था, और हमने यहाँ पे 1 लीटर का निकालना है, मतलब जो ऊपर वहाँ गिवन था वो यहाँ पे निकालना था, और जहाँ जो ऊपर निकालना था वो यहाँ पे गिवन है हमें, इसका रिवर्स है। तो वो कैसे, यहाँ सिर्फ 10 से मल्टीप्लाई किया था, यहाँ से यहाँ हम डिवाइड करेंगे क्योंकि हमने 10 से 1 लीटर का निकालना है, ठीक है। Distance covered in 10 litre litres of petrol कितना है 553 kilometre, therefore distance covered in 1 litre of petrol, तो 1 लीटर में आएगा तो सीधा 10 से डिवाइड करना है, तो ये आएगा 55.3 किलोमीटर। देखो जो यहाँ पे हमने निकाला वो ऊपर वाले क्वेश्चन में ऑलरेडी गिवन था, वहाँ पे गिवन था 1 लीटर में इतना करता है, वो 10 लीटर में निकालना था तो आया इधर, इधर हमें गिवन था 10 लीटर में इतना है, 1 लीटर में निकालना है तो यहाँ पे हमने डिवाइड किया, वहाँ पे हमने मल्टीप्लाई किया, यहाँ पे हमने डिवाइड किया। तो ये थे हमारा Decimals और फ्रैक्शन का जितना भी रिमेनिंग पार्ट था वो जो ये इंटरचेंजेबली यूज होता है ये हमने कर दिया आज। और अगर आपने पिछले लेक्चर नहीं देखे होंगे तो वो ज़रूर देखना, वहाँ से आपको बेसिक चीज़ें आइडिया समझ आएंगी, तो फिर ही आप यहाँ पे ये एडवांस लेवल का पढ़ोगे, मतलब ये बेसिक से ही आगे जा सकते हो डायरेक्टली, ये लेक्चर उतना समझ नहीं आ पाएगा आपको। तो हमने ये कवर कर दिया, लेक्चर बहुत लंबा हो गया, I am tired, too much tired, but अब क्या करें, लेक्चर मैंने आज कंप्लीट करना था और कोशिश करेंगे अब हम कल से कि नया टॉपिक स्टार्ट करें और मैं कोशिश करूंगा लंबे लेक्चर ही लाने की, और वीडियोज़ को पूरा देखो करो ताकि आपको अच्छे से समझ आए, और क्वेश्चन भी मैं बीच में करा देता हूँ जो एग्ज़ाम में आ सकें, जिस टाइप के एग्ज़ाम में आने के चांस हैं। तो वीडियो आप कंक्लूड करते हैं। Thanks for watching.